हाय नमस्कार दोस्तों, आप सभी को हमारे YouTube channel CRPF India में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज मैं आप सबके लिए लेकर आया हूं बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर जिसका नाम है पंछी। दोस्तों पंछी से हर एग्जाम में कुछ ना कुछ एक दो सवाल होता है जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। दोस्तों एक बात और, अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिया गया है उसे दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में दोस्तों बेल आइकन को भी दबाएं जिससे मेरा नया नया हर वीडियो आपके नोटिफिकेशन में आसानी से पहुँच सके और आप उसे देखकर लाभ उठा सकें। आइए दोस्तों शुरू करते हैं। पहला प्रश्न पहला प्रश्न है, पक्षी का अध्ययन क्या कहलाता है? तो दोस्तों पक्षी का अध्ययन क्या कहलाता है? तो ऑर्निथोलॉजी पक्षी का अध्ययन कहलाता है। ठीक है, अगला दूसरा नंबर सवाल है, पक्षी का श्वसन अंग क्या होता है? तो आंसर हो जाएगा फेफड़ा। पक्षी का जो श्वसन अंग होता है वो फेफड़ा होता है, पक्षी फेफड़ा से श्वास लेती है। अगला तीन नंबर प्रश्न है, अंटार्कटिका में एकमात्र पाए जाने वाला पंक्षी कौन है? एकमात्र पंक्षी जो अंटार्कटिका में पाई जाती है उसका नाम है पेंगुइन। ठीक है, अगला चार नंबर प्रश्न है, सबसे बड़ी पंक्षी कौन है? तो आंसर हो जाएगा शुतुरमुर्ग, जिसको ऑस्ट्रिच भी बोलते हैं। ठीक है, इंग्लिश में क्या बोलते हैं? ऑस्ट्रिच, जो सबसे बड़ी पंक्षी है। शुतुरमुर्ग जो है सबसे बड़ी पंक्षी है जिसको ऑस्ट्रिच भी बोलते हैं। अगला पाँच नंबर प्रश्न है, सबसे छोटी पंक्षी, सबसे छोटी पक्षी कौन है? तो आंसर हो जाएगा हमिंग बर्ड। सबसे छोटी पंक्षी कौन है? तो हमिंग बर्ड, जिसको गुंजन पक्षी भी कहते हैं। जिसको क्या कहते हैं? गुंजन पक्षी बोलते हैं हमिंग बर्ड को। अगला छह नंबर प्रश्न है, सबसे तीव्रतम पक्षी उड़ने में दौड़ने में, वो पक्षी जो सबसे तेजी से उड़ती है और दौड़ती है तो उसका नाम हो जाएगा अवाबिल। अवाबिल पक्षी जो है वो सबसे तेजी से उड़ती है और दौड़ती भी है। अगला सात नंबर प्रश्न है, सबसे तेज सबसे तेज चलने वाले समुद्री पक्षी कौन है? सबसे तेज चलने वाले समुद्री पक्षी का नाम है अल्बाट्रॉस। अल्बाट्रॉस समुद्री पक्षी है जो सबसे तेज चलने वाली है। ठीक है, अगला प्रश्न है आठ नंबर, एकमात्र पक्षी जो स्तनधारी के रूप में है, तो आंसर हो जाएगा चमगादड़, जिसको बैट भी बोलते हैं। चमगादड़ एकमात्र ऐसी पक्षी है जो स्तनधारी है। ठीक है, चमगादड़ को बैट बोलते हैं, बैट भी बोलते हैं। अगला नौ नंबर प्रश्न है, न उड़ सकने वाली पक्षी कौन है? तो आंसर हो जाएगा कीवी और एमू। कीवी और एमू दो ऐसी पंक्षी है जो नहीं उड़ सकती है। ठीक है, अगला दस नंबर है, पंक्षी का अगला पैर पंख के रूप में रूपांतरण होता है। पक्षी का जो अगला पैर होता है वो पंख के रूप में होता है। ठीक है, ग्यारह नंबर है, पक्षी में मूत्राशय नहीं होता है। दोस्तों पक्षी में मूत्राशय नहीं होता है। ठीक है, अगला बारह नंबर है, पक्षी वर्ग में हृदय चार चैम्बर होते हैं। पक्षी वर्ग में जो हृदय होता है वो चार चैम्बर में होता है, ठीक है। अगला तेरह नंबर प्रश्न है, विश्व का सबसे बड़ा चिड़ियाघर, विश्व का सबसे बड़ा चिड़ियाघर कहाँ है? तो दक्षिण अफ्रीका में है, जिसका नाम है क्रूगर नेशनल पार्क। विश्व का सबसे बड़ा चिड़ियाघर क्रूगर नेशनल पार्क है, जो दक्षिण अफ्रीका में पड़ता है, ठीक है। अगला प्रश्न है चौदह नंबर, भारत का सबसे बड़ा चिड़ियाघर कौन है? तो भारत का सबसे बड़ा चिड़ियाघर हो जाएगा जूलॉजिकल गार्डन। दोस्तों जूलॉजिकल गार्डन अलीपुर में है, जो कलकत्ता में पड़ता है, अलीपुर कलकत्ता, ठीक है, जो भारत का सबसे बड़ा चिड़ियाघर है। जूलॉजिकल गार्डन कहाँ पड़ता है? तो कलकत्ता में पड़ता है। दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। धन्यवाद।